गुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हुए दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। साध संगत जी, जैसा आप सभी को पता भी है, शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज, जिनकी हम संपूर्ण अवतार वाणी नित्य प्रति पढ़ते हैं, शहंशाह जी का आज जन्म दिवस है। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज का जन्म पंजाब के जिला जेहलम के गांव लतीफाल में पिता श्री सरदार मुखा सिंह जी और माता श्रीमती नारायण देवी जी के घर 31 दिसंबर 1899 ईस्वी में हुआ। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी के स्वर्णिम युग को अक्सर याद ही नहीं किया जाता, बल्कि इच्छा की जाती है कि वह शहंशाह जी वाला युग फिर से लौटकर वापस आ जाए। क्या था शहंशाह जी वाला युग, क्या थी उनकी खूबियाँ जो आज भी उनका आकर्षण हमें अपनी ओर खींचता है। शहंशाह जी ज्ञान प्राप्ति के बाद काफ़ी समय तक पेशावर में रहे और 1943 में सतगुरु रूप में प्रकट होने के बाद पेशावर में रहकर, यानी कि पाकिस्तान में ही रहकर सत्य का संदेश चारों दिशाओं में फैलाते रहे। देश विभाजन के बाद 1947 में इंडिया में दिल्ली में आ गए और विभाजन के बाद यह अभियान दिल्ली में रहकर चलाया। सत्य का व्यापार उनका जुनून था। संसार झूठ का ग्राहक है, सत्य के ग्राहक कोई कोई होते हैं। उन्होंने उन कोई कोई को खोजा और उन्हें सत्संग के साथ जोड़ना शुरू कर दिया। परमार्थ के इस काम में शहंशाह जी ने दिन रात एक कर दिया। शहंशाह जी के समय में समाज में बहुत गरीबी थी, आर्थिक पीड़ा परेशानी थी, लोगों के बीच में अपार प्यार व अनहद अपनापन था। आज हर आदमी के लिए खाना पीना पहनना उस जमाने जितना मुश्किल नहीं रहा, पर घरों में जो समृद्धि आई वह केवल भौतिकता के स्तर पर ही आई। साथ ही लगातार बढ़ती वैर विरोध, ईर्ष्या, घृणा की आग ने सबको अपने घेरे में ले लिया है। सतगुरु द्वारा सत्संग की जो ये सत्संग की महत्ता बताई है, इस सत्संग की महत्ता ने ही इस शीतल जल से सभी को शांत किया। जीवन को जीवन बनाना, मानव को मानव के करीब लाना, शहंशाह जी का यह महान उपकार बार बार याद आता है। और भगत जन हमेशा यही कहते हैं कि शहंशाह जी वाला युग फिर से आना चाहिए। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी अमन प्यार के इस अभियान द्वारा सारे संसार को ठंडक देने का बीड़ा उठाए हुए हैं, जो लोगों के मनों में खुशी का कारण बना है। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज का जीवन एक रोशन मीनार की तरह था, जो बाबा बूटा सिंह जी के सानिध्य में आकर खुद रोशन हुआ और सारे संसार को ज्ञान की रोशनी से रोशन करता रहा। उन्नीस सौ उनतीस में शहंशाह जी ने बाबा बूटा सिंह जी से ज्ञान की अद्भुत रोशनी पाई, मानो उनके जीवन में एक क्रांति ही आ गई। शहंशाह जी और उनके जीवन संगिनी जगत माता बुधवंती जी ने बाबा बूटा सिंह जी की जी जान से सेवा की और बाबा बूटा सिंह जी महाराज का भरपूर प्यार आशीर्वाद प्राप्त किया। उन्नीस सौ तरतालीस में बाबा बूटा सिंह जी महाराज शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर निरंकार में लीन हो गए। इसके बाद शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज बिना रुके बिना थके सत्य ज्ञान को पहले पेशावर में और बाद में दिल्ली में आकर जन जन तक पहुंचाना जारी रखा। पहाड़गंज में छोटे से स्थान से ही sant nirankari mission को विश्वव्यापी स्वरूप देने की प्लानिंग बनी और पुरातन बुजुर्ग महात्माओं के श्री मुख से पहाड़गंज की देश की आज़ादी के दौर की संगतों का श्रद्धा समर्पण वाला भाव सुनकर बहुत अच्छा लगता है। उस दौर में विभाजन की विभीषिका का असर सब पर था। पूरा देश अशांत था। अभाव और परेशानियों का सामना हर कोई कर रहा था। फिर भी शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज की सोच कहीं बहुत आगे से आगे का स्वरूप लेकर आगे बढ़ रही थी। शहंशाह जी के सुयोग्य युवा पुत्र सज्जन सिंह जी के ब्रह्मलीन होने पर जो श्रद्धांजलि सभा पहाड़गंज क्षेत्र दिल्ली में आयोजित हुई, वह ढाई तीन सौ महापुरुषों का इकट्ठ दिल्ली का पहला निरंकारी संत समागम कहलाया। फिर संत समागमों की अविरल धारा लगातार आगे बढ़ती गई। स्थान की कमी होने लगी तो दिल्ली के विभिन्न क्षेत्रों को संत समागम का आयोजन स्थल बनाया गया, जो अंततः संत निरंकारी आध्यात्मिक स्थल समालखा के स्वयं के विशाल भूखंड पर होने लगा। उन्नीस सौ अड़तालीस में शहंशाह जी ने दूरदृष्टि का परिचय देते हुए sant nirankari mandal की स्थापना कर इसे पंजीकृत कराया। संत निरंकारी सेवा दल, संत निरंकारी कॉलोनी दिल्ली आदि की योजनाएं भी साकार हुई।
बाबा बूटा सिंह जी महाराज का पेशावर में लगाया गया ज्ञान का बूटा आज विश्वव्यापी रूप ले चुका है। आज बहुत ही बड़ा ये हमारे मिशन का ये परिवार बन चुका है, बहुत बड़ा परिवार हो चुका है। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज, बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज, सतगुरु बाबा सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज, सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज, सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज और आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ब्रह्म ज्ञान के प्रचार प्रसार से इस महाअभियान को लगातार आगे से आगे बढ़ा रहे हैं। शहंशाह जी ने सात सितारों महात्मा श्री लाभ सिंह जी अध्यक्ष, डॉक्टर देशराज जी उपाध्यक्ष, श्री राम सरन जी सचिव, बाबू महादेव सिंह जी सह सचिव, महात्मा श्री संतोख सिंह जी प्रकाशन इंचार्ज, श्री जुगल किशोर जी कोषाध्यक्ष, श्री भगत रामचंद्र जी लंगर इंचार्ज की इंचार्ज की घोषणा की और उन्हें प्रचार प्रसार अभियान की भूमिकाएं भी सौंपी। उन पुरातन संतों ने प्राण प्रण से अपने कामों को पूरा कर सतगुरु को खुश किया और यश कीर्ति के पात्र बने। इस अभियान में लाखों भगत शामिल होते गए और देखते ही देखते हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्मों के गुरसिख आगे आए और देश में संगतों का जाल सा बिछ गया। महात्मा प्रधान लाभ सिंह जी, बाबू महादेव सिंह जी, ऋषि व्यास देव जी, रूपलाल जी, लालो जी, इन संतों ने सत्य के प्रचार प्रसार के लिए दिन रात एक कर दिया। इन्हीं भक्तों में से एक मगर अली दीवाना भी थे। झंडे खान के सुपुत्र मगर अली दीवाना पटियाला पंजाब में रहते थे। वे सुनाम सगरू संगरूर रोड के एक स्थान पर नमाज पढ़ रहे थे। वहाँ एक महात्मा ने उनसे खुदा के बारे में कुछ क्वेश्चन किए। बात अच्छी लगी तो एक दिन महात्मा ने धर्मपुरा स्थित सत्संग स्थल पर बुला लिया। चार पाँच घंटे ज्ञान चर्चा में कब बीत गए पता ही नहीं चला। यह उन्नीस सौ बावन की बात है। महात्मा बाबू महादेव सिंह जी ने महात्मा मगर अली जी को ज्ञान प्रदान किया। बाद में शहंशाह जी भी उनके घर गए और बहुत आशीर्वाद दिया। महात्मा मगर अली जी को गाने बजाने का बहुत शौक था, अक्सर गाया करते थे। मैन कीते कोई ना घाल, खबरे क्यों होया किरपाल, चाह दिता कंगले नू लाल, होके आखां मालो माल, मेरी रौनक तेरे नाल।
उन्होंने 1974 में सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के साथ दूर देश इंग्लैंड का दौरा भी किया। वे मंडल की वर्किंग कमेटी के मेंबर भी रहे। सतगुरु वास्तव में अदनों को आला और कंगले को शाह कर देता है। ऐसे कितने ही संत शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज की रहमतों के पात्र बनकर भक्ति के आकाश में रोशन हुए। महात्मा संतोख सिंह जी तो शहंशाह जी का इशारा इशारा पाकर दलदल कीचड़ भरे सरोवर स्थल पर रहना शुरू कर दिया। आज वह स्थान निरंकारी सरोवर के रूप में हजारों लाखों लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है। इतिहास ऐसे कितने ही उदाहरणों से भरा पड़ा है जहां भक्तों ने जी भर कर सेवा की और भक्ति के आकाश पर विद्यमान हुए। सतगुरु सच्चे पातशाह ने उनका नाम रोशन कर दिया। जो गुरु के काम में सबसे आगे आते हैं, जो गुरु के काम में अपना तन मन धन अर्पित कर देते हैं, ऐसे गुरु सिख की सतगुरु जय जयकार करा देते हैं। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज को आज भी हर समय याद किया जा रहा है। इन्होंने किस तरह ये बूटा लगाया और ये बूटा बढ़ता ही चला गया। बाबा बूटा सिंह जी महाराज ने इस मिशन की नींव रखी और देखो आज कितना बड़ा हमारा ये परिवार बन चुका है। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की रहनुमाई में हम सब ये आनंद मान रहे हैं। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी आनंद दे रहे हो, इसी तरह हमें आनंद देते रहना। इसी आनंद को बरकरार रखते हुए हम आगे से आगे सेवा सिमरन सत्संग की ऊंचाइयों पर चढ़ते चले जाएं। कहते भी हैं कि हमने हर समय ये जो श्वास हमें कीमती मिले हैं, इनको हमने यूं ही नहीं गंवाना, इसे हमने हर समय इस निरंकार के एहसास में लगाकर अपना जीवन बिताते चले जाना है। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज किस तरह हमें सत्संग की हम प्रेरणाएं सुनते हैं, पत्रिकाओं में भी सुनते हैं, किस तरह हमें सत्संग की प्रेरणा देते, किस तरह हमें सेवा की प्रेरणा देते और किस तरह हमें सिमरन के बारे में बताते। और आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी हमें ऐसे ही समझा रहे हैं कि हमने सेवा सिमरन सत्संग बढ़ चढ़कर दिल से लगन से करना है। जब हम इन बातों को अपने जीवन में कर्म रूप में ढाल पाएंगे तो हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी। कहते हैं चिंता न करो, करो चिंतन, सिमरन में लगाओ ये मन। करे चिंता तो क्या होना है, अनमोल समय खोना है। हमारी चिंता करने से कुछ नहीं होना, ये अनमोल समय हमने व्यर्थ कर देना है। और फिर कहते हैं कि बढ़ जाती है मन की भटकन, इससे मन की भटकन भी बढ़ जाती है। इसलिए हम सिमरन करें। सिमरन करने से सारे बिगड़े काम भी संवर जाते हैं और सिमरन से धीरज मिलता है, शक्ति मिलती है। इसलिए कि सतगुरु माता जी ने हमें यही समझाया है कि हमने भक्ति भरा जीवन जीना है और संतों महात्माओं का कहना मानते चले जाना है। जो भी आशीर्वाद हम सतगुरु माता जी से चाहते हैं, वही आशीर्वाद हम अपने पास बैठे किसी भी संत महात्मा से ले लें, वो पूर्ण हो जाएगा। लेकिन हमारे दिल में विश्वास पूर्ण होना चाहिए, श्रद्धा होनी चाहिए, तभी वो जो हम आशीर्वाद लेंगे वो पूर्ण होगा। इस तरह हमें सतगुरु बार बार यही समझा रहे हैं कि हमने इन बातों को अपने जीवन में ढालना है, इन वचनों को मानते चले जाना है। अगर हम शिक्षा को अपनाएंगे तो हम, हमें मुख से कुछ भी बोलने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। हमारे कर्मों द्वारा ही हमें सारे सुख मिलते चले जाएंगे। इस तरह हमने मिशन का नाम भी रोशन करना है और अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करना है। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज कहते, जिन्होंने पूर्ण सतगुरु द्वारा इस निरंकार को अंग संग जान लिया है, उनका सहायक सतगुरु निरंकार ही होता है। अनेकों दान और भले कर्म करने से भी जीवात्मा का इस भवसागर से पार उतारा नहीं होता। आज संसार पुण्य दान व शुभ कर्मों को बहुत उत्तम मानता है, पर इनसे अभिमान की जंजीरों में जकड़ा भी यही जाता है, इतना कि अंत में इनसे छूटना भी मुश्किल हो जाता है। भगत जन महापुरुष सतगुरु के चरणों में अपना तन मन धन लगा देते हैं और अपने आप को कर्ता मानते हैं। इन्हें किसी प्रकार का बंधन नहीं पड़ सकता। ये कमल के फूल की तरह निर्लेप अवस्था में रहते हैं। इन्होंने पूर्ण सतगुरु से मिलकर निरंकार की प्राप्ति की होती है। करोड़ों पापों का नाश करने वाले निरंकार को ये अंग संग मानते हैं। खाते पीते उठते बैठते इसका सिमरन करते हैं, इसी एक निरंकार का यश गाते हैं। यही समर्पण भाव इन्हें मुक्ति प्रदान करता है। इसलिए आओ, जिस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं, हम इन बातों को मानते हुए अपना जीवन सफला करते चले जाएं। सफल हुआ है उन्हीं का जीवन जो तेरे चरणों में आ गए हैं, उन्हीं की पूजा हुई है पूरन जो तेरे चरणों में आ गए हैं। ना पाया तुझको अमीर बन के, ना पाया तुझको फ़कीर बन के, उन्हीं का जीवन हुआ है सफल जो तेरे चरणों में आ गए हैं। साध संगत जी, ये गीत नहीं, ये ब्रह्म विचार है। इस द्वारा, इस ब्रह्म विचार के द्वारा हमें यही सीखने को मिला है कि जिन्होंने अपनी मैं को मिटाकर जो सतगुरु के चरणों में श्रद्धा भाव से, मन से, दिल से सतगुरु के चरणों में जुड़ गए हैं, उन्होंने सब कुछ पा लिया है। मैं का दान करके आना, सेवा के मैदान में क्या नम्रता को धारण करना, क्या रखा अभिमान में। अभिमान जो करते हैं वो हमेशा गिरते ही गिरते हैं, और जो नम्रता में रहते हैं उनको ये सतगुरु ऊंचा उठा देता है, उनकी जय जयकार करा देता है। इसलिए ये जो दरबार है ये प्यार का दरबार है, ये नम्रता का दरबार है। जो झुक जाता है वो सब कुछ पा लेता है। कहते हैं कि जो अकड़ता है वो मुर्दे की पहचान होती है, जो झुक जाता है वह वही तो भगत की पहचान होती है। इसलिए झुकने में शान है, अकड़ने में कुछ भी नहीं है। इसलिए सतगुरु ने हमें यह तू का सिमरन दिया है कि तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। हमने इस तू के साथ मिलकर रहना है। जब हम तू तू करता तू भैया, मुझ में रही ना हूँ, पर का आपा मिट गया जित देखूँ ते तू। जब हम तू के सिमरन में हो लीन, तू के सिमरन में हम खो जाएंगे तो फिर मैं तो आएगी ही नहीं। जब मैं नहीं आएगी तो कोई भी बेगाना नहीं नज़र आएगा, सभी अपने ही अपने नजर आएंगे। साध संगत जी, विचार करते हुए दासी से कई प्रकार की गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए दासी क्षमा प्रार्थी है और दासी सबके सुखों की कामना सच्चे पातशाह के चरणों में करती है और सभी के लिए सिमरन करवाएगी दासी। आप सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है जी। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.